महँगे महँगे pot खरीदते हैं और बहुत सारे पैसे वेस्ट कर देते हैं हम लोग। लेकिन अगर हम ऐसे कुछ कबाड़ को सुंदर सा इस्तेमाल करके अपने गार्डन में एज अ planter बना दे तो हमारे पैसे भी बच जाएँगे और हमारे जो वेस्ट है वो भी हमारे काम आ जाएँगे। तो आज के वीडियो में आपको बताऊँगी किस तरह से मैंने ऐसे वेस्ट को बहुत सुंदर बेस्ट बना के अपने गार्डन में सजाया है। तो हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप लोगों को मैं आज ऐसा एक DIY बना के दिखा रही हूँ जो कि कबाड़ समझ के फेंक देते हैं लोग, तो मैं नहीं फेंक रही हूँ। देखिए ये मेरा दिवाली का बचा हुआ था रसगुल्ले का डिब्बा, तो इसको मैंने संभाल के रखा हुआ था कि जब टाइम मिलेगा मैं इसको एज अ planter इसको बनाऊंगी। और pot इसलिए मैं काफ़ी दिनों से नहीं खरीद खरीद रही हूँ। तो देखिए ये सेंटा बनाया था मैंने, तो उसमें बचे हुए जो कलर थे उसमें मैंने एक दो इस तरह से पिंकिश कलर बना करके इसमें लगा दिया है। पहले मैंने इसको वाइट प्राइमर से एक कोट करके सुखा करके दूसरा कोट किया था मैंने। और इसमें जो वाटर बेस बर्जर कलर का, बर्जर कंपनी का रेड कलर था, उसमें मैंने थोड़ा सा प्राइमर मिला के इस ये कलर बनाया है और इसको मैं वेस्ट होने से वो कलर को भी बचा दिया। जो धोने के बाद में निकलता ना, उसमें ही मैंने मिला करके मिक्स मिक्स करके जिग जैग बेस्ट डिजाइन बना दिया। और ये दूसरा वाला है, ये भी रसगुल्ले का ही डिब्बा है और इसमें भी मैंने वाइट प्राइमर लगा के दो कोट लगा के सुखा दिया है। और इसमें मैं लगाऊंगी फेविक्रिल का पर्ल मेटालिक कलर है ये, और इसको ये गोल्डन कलर का लगा रही हूँ मैं इसमें। और मेरे को ये गोल्डन पहले सोचा मैंने पूरा ही गोल्डन करूँ, डिजाइन बनाऊँ क्या बनाऊँ, लेकिन मुझे जो इसके बीच के जो कटिंग जो कटिंग का जो डिजाइन है ना, डिब्बे का ही डिजाइन है, तो मैंने सोचा कि इसी में मैं इसी के शेप में कुछ ऐसा प्लेन कलर कर दूँ, तो मुझे गोल्डन कलर अच्छा लगा, मैंने यही कलर इसमें लगा दिया। और ऐसे कलर के pot मैंने काफ़ी ऑनलाइन भी देखे थे फ्रेंड्स, जो पीतल के होते ना इस तरह के, तो ये पीतल का भी जैसा वेस बन जाएगा इस तरह से। बनने के बाद में ये बहुत सुंदर लगेगा देखने में। आप देखते रहिए फ्रेंड्स, पूरे वीडियो में बने रहिए। अगर आपको अच्छा लग रहा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब किया है तो बहुत बहुत धन्यवाद, नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के काम हम लोग करते हैं, सोचते हैं कि चलो आप लोगों को भी दिखाएं। जिनको आता है तो वेल एंड गुड, जो नहीं जानते हैं कबाड़ को फेंक देते हैं और pot वगैरह खरीदते रहते हैं, तो उनके लिए ये बेस्ट रहेगा। तो वो भी इस तरह के कबाड़ को अपने यूज़ कर सकते हैं और अपने पैसे भी बचा सकते हैं। तो देखिए लग रहा है ना सुंदर। तो अभी और देखिए मैं इसमें क्या क्या और करूँगी। और ये मैंने ये वाला कलर ऑनलाइन मंगाया था उसमें फ्लिपकार्ट से। तो देखिए ये कलर बहुत सही होते हैं, ये पानी में भी नहीं निकलेंगे। हाँ कुछ दिन ऐसा नहीं कि हमेशा ड्यूरेबल होते हैं, कुछ साल तो चलेंगे हमारे गार्डन में। उसके बाद में अगर कलर फेड होगा तो हमें ऊपर से इसका कोई भी कलर अपने मन मर्जी के कर सकते हैं। तो क्योंकि मिट्टी के गमले भी हम खरीदते हैं, सीमेंट के भी खरीदते हैं, तो कुछ सालों के बाद में वो भी फेड हो जाते हैं, तो उसमें भी हम कलर ही करते हैं।
और देखिए मैं नीचे भी लगा दे रही हूँ, सोच रही हूँ कि कैसा करूँ, क्या करूँ, बस इस तरह से लगाए जा रही हूँ। जहाँ मुझे अच्छा लग रहा है, कोई मैंने नहीं किया कि ऐसा करूँ वैसा करूँ, कोई आ, सोचा नहीं था। बस जब हाथ में कलर हो ना और कुछ बनाने की मन की इच्छा हो तो अपने आप ही डिज़ाइन भी आ जाता है। तो बस वैसे किए जा रही मैं, जो मुझे अच्छा लग रहा है बस वही डिज़ाइन मैं अपने आप ही सोच रही हूँ कि कौन सा करूँ। तो ऐसा जो करके देख रही हूँ अपने आप ही हो जा रहा है। तो आप लोग भी इस तरह से अगर करेंगे तो आपके अंदर भी बहुत कला छिपी होगी। देखिए कितना सुंदर लग रहा है, आप भी अपनी मर्जी से बहुत सुंदर सुंदर बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए अब आ गई मैं गार्डन में। अब इनको मैं क्या करूँगी, इनमें मैं कौन सा प्लांट लगाऊंगी और किसमें नहीं लगाऊंगी आप देखिएगा। देखिए ये वाला कितना प्यारा लग रहा है। अब इसमें मैं मिट्टी, मेरे तसले में मिट्टी है और ऊपर मूंगफली के छिल, मूंगफली देख रहे हो छिलके, उसका मैं क्या करूँगी आप देखते जाइए। अब दोनों में से मैं किस में लगाऊंगी और किसमें नहीं लगाऊंगी। तो देखिए मिट्टी मेरी अच्छी है, अपने गमलों की मिट्टी है ये। और देखिए इसमें होल कर दिया है मैंने। होल करना बहुत ज़रूरी है जब भी हम मिट्टी डालेंगे। इसमें पहले मेरा ऐसे ही कोई प्लांट लगा हुआ था फ्रेंड्स, बिना पेंट का ही, तो मैंने अब उस प्लांट को कहीं किसी और में ट्रांसफ़र कर दिया है और उसमें मैं वो अब पेंट करके पौधा लगाऊंगी। तो देखिए ये है मूंगफली के छिलके। अब ये किस काम आएंगे, ये बहुत काम आएंगे। इस मूंगफली के छिलके को देखिए नीचे, ये सबसे नीचे जो ठिकरी वगैरह डालते हैं ना, और सूखे पत्ते डालती हूँ मैं, तो उसके बदले मैं मूंगफली के ये छिलके डाल दे रही हूँ। ये भी बहुत अच्छा फर्टिलाइजर का काम करेगा। और एक कील है, देखिए एक कील था इसमें, तो मैंने इसमें भी डाल दिया क्योंकि आयरन का काम करेगा। हमेशा जो लोहे के कील वगैरह होते हैं ना, वो भी आप मिट्टी में डाल दीजिए, जड़ को इसके आयरन मिलेगा इससे। और देखिए इस तरह से अब मैं इसमें लगाऊंगी ये वाला स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट के जो एरियल रूट्स निकलते हैं ना इस तरह से, तो ये वाले जितना आप कटिंग करके लगा दोगे तो ये बहुत अच्छी तरह से चल जाते हैं, इनमें जड़ होती है। तो इसका प्लांट आप देख सकते हो बहुत घना हो रखा है और सर्दियों में बहुत अच्छी तरह से चलते हैं ये पौधे। तो ये मैं जितने भी इसके एरियल रूट हैं बहुत सारे निकल रखे हैं इसमें। तो कुछ या चाहे तो इसको ऐसे ही जैसा पौधा लगा हुआ गमले में और आप दूसरा गमला इसके पास बिल्कुल नज़दीक रख दीजिए और साथ के साथ बिना कटिंग के भी एरियल रूट को आप दूसरे पौधे में लगा सकते हैं। और जब अच्छी तरह से बढ़ जाए तो आप उसको कट कर सकते हैं, तब दोनों गमले अलग अलग कर सकते हैं। तो मैं ऐसा नहीं करूँगी, ऐसा भी कर सकती थी मैं, लेकिन अब मैं काट करके डालूंगी, मैं इसको काट के लगाऊंगी। तो देखिए इस तरह से मैं यहाँ से इसको कट कर दूंगी और इसके जड़ होते हैं इसी में, तो नीचे के जो भी पत्ते वगैरह जो हल्के हल्के पत्ते हैं उसको निकाल के मैं उसमें लगा दूंगी मैं। और एक दो और लगा दूंगी क्योंकि एक तो थोड़ा सा ये क्या होगा, घना हो जाएगा। और जब थोड़ा जब घना होने लगेगा तो उसको फिर मैं सेपरेट कर दूंगी। तो इस तरह के हम planter बनाते हैं अपने हाथ से ही, कोई भी डिज़ाइन बना करके और उसमें पौधे लगाते हैं तो फ्रेंड्स उसकी खुशी एक अलग ही होती है। महंगे महंगे planter जो हम गमले खरीदते हैं उसमें पैसे भी जाते हैं, वेस्ट होते हैं और हमारे घर में ऐसे कबाड़ होते हैं हम उसको फेंक देते हैं, कूड़े की गाड़ी में डाल देते हैं या फिर ऐसे कबाड़ी वाले को दे देते हैं, तो उसका तो कुछ भी फ़ायदा नहीं होता। तो हमें ऐसा जो भी गार्डनर है जो गार्डनिंग का काम करते हैं या फिर घर के अंदर भी आप ऐसे सजा के कुछ भी ऐसे चीज़ों को बना सकते हैं तो हमारे पैसे वसूल हो जाते हैं अच्छी तरह से। बस थोड़े से कलर खरीद के लाना पड़ता है। देखिए अब मैंने इसमें लगा दिया है मिट्टी चारों तरफ से अच्छी तरह से फिल करके इसको अब एक तरफ रख दूंगी। और इसमें जब भी ऐसे प्लांट आप ट्रांसफ़र करते हैं तो मॉर्निंग, अर्ली मॉर्निंग या फिर शाम के समय करें, क्योंकि दिन के धूप में नहीं, वैसे भी अभी सर्दियां हैं तो अब तो धूप कम ही आ रही है, अब वैसे धूप नहीं है तो, तो भी आप दिन में कर सकते हैं। अब देखिए इसमें क्या करूँगी, इसमें मैं कोई पौधा नहीं लगाऊंगी क्योंकि इसे मैंने होल भी नहीं किया है और मेरा मन नहीं कर रहा कि मैं इसमें कोई मिट्टी डाल के पौधा लगाऊं फिर पानी डालूं। मेरा ये पेंट देखने में मुझे बहुत प्यारा लग रहा है, वैसे ये ख़राब नहीं होगा, लेकिन इसको मैं सोच रही हूँ कि इसको मैं, इसमें मैं कोई ऐसा जो बना बनाया पौधा हो तो planter को मैं इसमें रखूँगी। हाँ, मर्जी है आपकी, आप छेद करके डायरेक्ट मिट्टी डाल के ही पौधा लगा सकते हैं। देखिए ये मैं कोलियस का पौधा है उसको मैं लगा दे रही हूँ इसमें। ऐसे छोटे छोटे गमले जिसमें पौधे लगे हों तो जो भी आप एज ए हैंगिंग बास्केट वाला चाहे ऐसे कोई भी पौधे आप ऐसे गमले के साथ रख सकते हैं इसमें। और जब आपको लगा इसका अंदर का कोई ख़राब नहीं हो, अगर आप चाहें तो ऐसा इसको छेद करके मिट्टी डाल के पौधा कोई भी लगा सकते हैं। आउटडोर इंडोर कहीं भी रखिए। और ये कोलियस वाला है, स्पाइडर है, ये इंडोर प्लांट है, इंडोर रख सकते हैं हम इसको, स्टेयर वगैरह में रख सकते हैं। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स मुझे कितना सुंदर planter मिल गया है। तो आपको कैसा लग रहा है, आपको दोनों में से कौन सा अच्छा लग रहा है ज़रूर बताइए। और कलर देखिए, दोनों का कलर बहुत प्यारा लग रहा है, मुझे तो दोनों ही बहुत अच्छे लग रहे हैं। और इस तरह से मैंने इसमें आउटडोर रखते हैं या इंडोर रखते हैं, कहीं भी रख सकती हूँ मैं, अपने गार्डन में भी रख सकते हैं इनको और अपने घर के अंदर भी रख सकती हूँ। अब देखिए मैंने यहाँ पे अपने स्टेयर के सामने में रख दिया है दूसरे प्लांट्स के साथ में। तो आप देखिए फ्रेंड्स आपको कैसा लग रहा है। तो हमारा वेस्ट से हमने बेस्ट बना लिया, इतना सुंदर। आप भी बनाइए फ्रेंड्स ज़रूर इस तरह।